हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे इंडियन टी ट्वेंटी लीग का मैच नंबर सत्रहवा जो खेला जाएगा गुजरात वर्सेस पंजाब किंग का बीच, जिसे आप लोग शॉर्ट में जीटी और पीबीकेएस के नाम से जाने जाते हैं। और जीटी और पीबीकेएस का नाम से जो मुकाबला होगा वो कहाँ होगा और वो कितने बजे होगा, ये इंडियन समय अनुसार आज ही शाम को साढ़े सात बजे पीएम में होगा। और यहाँ पर मेगा कॉन्ट्रैक्ट का लीग का बात करें तो पैंसठ करोड़ का ये लीग है। ये जो पैंसठ करोड़ का लीग है ये किस ग्राउंड पर खेला जाएगा और यहाँ का ग्राउंड क्या रहने वाला है, जिसे आप लोग पिच रिपोर्ट कहते हैं। पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, क्या बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच। अगर बैटिंग पिच है तो कौन सा बैट्समैन चलेगा और कौन सा बैट्समैन फ्लॉप हो सकता है। अगर बैटिंग पिच है तो अपनी टीम में कौन सा बैट्समैन को रखना चाहिए जिनका सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई है, और कौन सा बैट्समैन को ड्रॉप करना चाहिए जिनका सिलेक्शन परसेंट काफ़ी लो है, और क्या लो सिलेक्शन परसेंट वाले प्लेयर को या बैट्समैन को अपने टीम में शामिल करना चाहिए या नहीं, ये भी बताएंगे। साथ ही साथ ये भी बताएंगे हेड टू हेड लीग आपस में कुल कितने खेले हैं और कितने मुकाबले कौन सा टीम जीते हैं और कितने मुकाबले कौन सा टीम हारे हैं, ताकि आपको टीम बनाने वक्त कोई परेशानी और कोई कठिनाई ना हो। हम हर एक प्लेयर हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड स्टेट बताऊंगा, रिसेंट का मैच में कैसा प्रदर्शन रहा है ये भी बताएंगे। चलिए आपको ज़्यादा समय ना लेते हुए विकेट कीपर सेक्शन से बात करते हैं। देखिए, विकेट कीपर सेक्शन में आने से पहले मैं आप लोग को बता देते हैं, यह है ज्वाइनिंग बेस्ट जो कि पंजाब किंग की तरफ से ओपनर के साथ आएगा, यानी दो नंबर में इनका बैटिंग ऑर्डर है। दो नंबर में आने बैटिंग ऑर्डर है। रिसेंट के मैच में काफ़ी फ्लॉप्स हो रहा है, अच्छे खासे स्कोर तो नहीं कर रहा है, सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई हो गया है, इसलिए इसे अपनी टीम में शामिल करना चाहिए या नहीं, क्यों नहीं करना चाहिए और क्यों करना चाहिए, इन दोनों रीजन मैं आपको बताऊंगा। दूसरा में है रिद्धिमान शाह, जो कि इनका सिलेक्शन परसेंट की बात करें तो बेरासी पॉइंट पाँच सिलेक्शन परसेंट है।
बिरासी पॉइंट पाँच सिलेक्शन परसेंट है और यहाँ पर रिसेंट के मैच में एक सौ अड़तालीस पॉइंट दिए हैं। क्रेडिट थोड़ा डाउन है, क्रेडिट डाउन है। क्या आज रिद्धिमान शाह जो है इस टीम के खिलाफ अच्छे खासे स्कोर करेगा या रिद्धिमान शाह फ्लॉप्स होगा? अगर अच्छे स्कोर करेगा तो क्यों करेगा, फ्लॉप्स होगा तो क्यों फ्लॉप्स होगा? क्या आप अपने टीम में शामिल करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ये भी बताएंगे। दूसरा में आ जाता है जय शर्मा। ये जो कि बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो ये चार नंबर में आपको बैटिंग ऑर्डर देखने को मिल जाएगा आज के मैच में। ये इनका पॉइंट की बात करें तो इस आईपीएल में 113 पॉइंट दिया है और क्रेडिट की बात करें तो क्रेडिट भी इनका साढ़े सात है, यानी सात पॉइंट पाँच है। उसके बाद मैथ्यू वेड खेलेगा नहीं। थोड़ा और मैं स्क्रॉल करता हूँ। स्क्रॉल करने के बाद देखिए ये जो दो प्लेयर है, ये दो प्लेयर नहीं खेलेगा, ये दो प्लेयर नहीं खेलेगा। आपको विकेट कीपर सेक्शन में चार विकेट कीपर खेलते हुए नजर आएगा। क्या इन चारों को अपनी टीम में शामिल करना चाहिए या इन चारों में से किसी ड्रॉप करना चाहिए और किसे करना चाहिए, कौन रीजन में करना चाहिए, ये भी बताएंगे। चाहे अगर आप लोग हेड टू हेड लीग या स्मॉल लीग जो भी लीग खेलना चाहते हैं उस लीग में किस प्रकार प्लेयर को चेंज करें और अपने टीम में शामिल करें। चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं आपको बैट्समैन में। बैट्समैन में आने के बाद देखिए यहाँ पर बात कर लेते हैं शुभमन गिल। यहाँ पर शुभमन गिल की बात करें तो शुभमन गिल का रिकॉर्ड अभी रिसेंट में थोड़ा बुरी चल रहा है, लेकिन इस टीम के खिलाफ हेड टू हेड रिकॉर्ड कहते हैं तीन मुकाबले में तीन मुकाबले में दो में अच्छे स्कोर किया, एक में अर्धशतक भी मारे हैं। इसलिए शुभमन गिल टैलेंट बंदे हैं और इस कंडीशन में पिच रिपोर्ट पर भी अच्छे कारण ग्राउंड भी अच्छे सूट करता है शुभमन गिल के, इसलिए अपनी टीम में तो शुभमन गिल से प्लेयर के रूप में रहेगा। साथ ही साथ गुजरात टीम की ओपनर बैट्समैन है और इनके अंदर काफ़ी काबिलियत है। इस कंडीशन में आपको शुभमन गिल को लेना है। आप बात कर लेते हैं शिखर धवन को। क्या शिखर धवन को आज अपनी टीम में रखना चाहिए या नहीं? और इनका सिलेक्शन परसेंट की बात करें तो नब्बे पॉइंट बावन सिलेक्शन परसेंट है, यानी शुभमन गिल से भी ज़्यादा पॉइंट है शिखर धवन का। और शिखर धवन जो है अच्छे खासे बैट्समैन है, अनुभव है और रिसेंट के मैच दो मुकाबले खेले हैं, दो मुकाबले में अच्छा खासा प्रदर्शन किया है, जिसके कारण सिलेक्शन परसेंट हाई हो गया है और दोनों का दोनों ओपनर है। अब देखिए ये है शाहीन शाह अफरीदी जो कि इसे बैकअप प्लेयर में रखा गया है, रिसेंट के मैच में एक सौ पैंसठ पॉइंट दिया है और हेड टू हेड मुकाबले में भी अच्छे खासे प्रदर्शन करता है। ये टॉप तीन बैट्समैन जो है, इसे टॉप तीन बैट्समैन को अपनी टीम में किसी भी हाल में लेना होगा। यही टॉप तीन बैट्समैन जो है आपको रीढ़ का हड्डी है। अब वार्नर की बात करते हैं। वार्नर जिसे आप लोग डेवी वार्नर का नाम जानते हैं, ये गुजरात टाइटल से ये पांचवा बैट्समैन के रूप में आएगा और पांचवा बैट्समैन के रूप में आने के बाद रिसेंट के मैच में खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है, लेकिन बैट्समैन की दृष्टि से काफ़ी अच्छे हैं, कभी भी लंबे स्कोर कर सकता है। अब मैं आप लोग को यहाँ पर स्क्रॉल करता हूँ। स्क्रॉल करने के बाद देखिए बैकअप ऑफ प्लेयर के लाइनअप में नाम शामिल है। यहाँ पर के वाल्सन तो खेलेगा नहीं और के वाल्सन नहीं करेगा, बी शेखरा नहीं खेलेगा, अभी तो लाइनअप में नाम शामिल नहीं है, अगर खेलेगा तो रख सकते हैं। अब यहाँ पर बैकअप ऑफ प्लेयर में पी सिंह को अपने टीम में शामिल जरूर कीजिएगा। रिकॉर्ड की बात तो खास नहीं है, लेकिन अच्छे खासे बैट्समैन है। मुझे मालूम है टर्म कार्ड यूनिक बैट्समैन होगा। बैकअप ऑफ प्लेयर में लाइनअप में नाम शामिल है, लेकिन लाइनअप में नाम शामिल नहीं है, बैक प्लेयर के लाइनअप में नाम शामिल है, इसलिए बैक प्लेयर के लाइनअप में नाम शामिल है तो इन दोनों को ले सकते हैं। एक तो यूनिक बैट्समैन हो जाएगा, बैटिंग ऑर्डर भी तीन नंबर में आएगा। अब यहाँ पर इसे लेने के बाद और मैं यहाँ पर ये सब खेलेगा नहीं, टी एंड खेलेगा नहीं। अब यहाँ पर और स्क्रॉल करते हैं। स्क्रॉल करने के बाद देखिए इन सब में से आपको कोई नहीं खेलते हुए नजर आएगा। इन सब में से कोई नहीं खेलेगा तो अपने टीम में इन सब में से कोई खेल भी नहीं करेगा तो अपने टीम में कैसे इसे एक ड्रॉप करना है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं चार बैट्समैन को लेने के बाद। अब यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में आते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में आने से पहले मैं दोनों टीम का हेड टू हेड रिकॉर्ड बता देता हूँ और साथ ही साथ पिच रिपोर्ट बता देता हूँ। हेड टू हेड रिकॉर्ड दोनों टीम का, पंजाब किंग गुजरात का हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो तीन खेले हैं, तीन में एक और बटा दो का कॉम्बिनेशन है। और यहाँ पर देखिए उससे पहले आप लोग को पिच रिपोर्ट बता देते हैं। पिच रिपोर्ट जो है यहाँ पर बैटिंग पिच दर्शाया है, गुड पर प्रेशर है। और यहाँ पर एवरेज स्कोर की बात करें तो यहाँ पर एवरेज स्कोर एक सौ तिरानवे है। ध्यान से देखिएगा, एवरेज स्कोर एक सौ तिरानवे है। वेन्यू नारायण मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा, नारायण मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। ये जो है स्टेडियम थोड़ा बड़ा है, नारायण मोदी स्टेडियम अहमदाबाद।
अहमदाबाद में खेला जाएगा। और अहमदाबाद का ग्राउंड की बात करें तो अहमदाबाद की ग्राउंड बैलेंस है। यहाँ पर अहमदाबाद की ग्राउंड की बात करें, जिसे आप लोग पिच रिपोर्ट की बात करें तो बैलेंस है। इस पिच पर हाई स्कोर भी बनता है और लो स्कोर भी बनता है, इसलिए हाई स्कोर और लो स्कोर के आधार पर आप लोग टीम बना सकते हैं। देखिए, अगर आप लोग हाई स्कोर के आधार पर टीम बनाना चाहते हैं तो किसे रखना चाहिए और लो स्कोर के आधार पर आप लोग टीम बनाना चाहते हैं तो किसे रखना चाहिए, ये भी बताएंगे। अब यहाँ पर सैम करन का सिलेक्शन परसेंट देखिए पंचानवे पॉइंट वन परसेंट है और सैम करन रिसेंट के मैच में काफ़ी अच्छे खासे प्रदर्शन कर रहा है और अच्छे खासे उम्मीद लगा सकते हैं। अब उसके बाद देखिए लिविन स्ट्रोंग, लिविन स्ट्रोंग का रिसेंट का मैच अच्छे खासे रहे हैं, एक सौ अट्ठाईस पॉइंट दिया है। सैम करन जो है एक सौ उनचालीस पॉइंट दिया है। इस आईपीएल का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं। आप भी जानते हैं जिस भी प्लेयर का रिकॉर्ड आईपीएल में अच्छे खासे रहता है और वो अच्छे खासे प्रदर्शन कर सकता है। और इनकी बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो ये छः नंबर में बैटिंग ऑर्डर करने आएगा, पूरे चार ओवर बॉलिंग भी करेगा। सैम करन हमेशा चार ओवर करता है, इन्हें बॉलिंग करने का कोई कटने का कोई चांस नहीं रहेगा। अब यहाँ पर ऑटोमाइज जो है गुजरात की तरफ से ये एक सौ उनतीस पॉइंट दिया है, सिलेक्शन परसेंट काफ़ी आया है। ये चार नंबर में बैटिंग करने आएगा। चार नंबर में बैटिंग करने आने के बाद जो वो रिकॉर्ड की दृष्टि से काफ़ी अच्छे हैं, इनके अंदर भी काबिलियत है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से भी पॉइंट दे सकता है। अब यहाँ पर सिकंदर राजा की बात करें तो सिकंदर राजा खास प्रदर्शन नहीं करता है, ठीक ठाक उम्मीद लग करने की उम्मीद लगा सकते हैं। अब यहाँ पर आप लोग को डर्म कार्ड यूनिक प्लेयर के रूप में रहेगा, वो है राहुल तिपतिया, जिसे आप लोग राहुल तिपतिया के नाम से ना यूनिक बॉलर होगा। पूरे चार ओवर तो नहीं करेगा लेकिन दो ओवर जरूर करेगा राहुल तिपतिया। और बैटिंग से भी पॉइंट अच्छे खासा है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर सात नंबर में है। बैटिंग ऑर्डर सात नंबर में आएगा, बैटिंग का चांस तो नहीं रहेगा, गुजर हो सकता है बैलेंस पिच है, विकेट गिरेगा तो इन्हें चांस मिल सकता है, यूनिक प्लेयर के रूप में रहेगा, बॉलिंग का भी रिकॉर्ड अच्छे खासे हैं। अब देखिए पीयूष खेलेगा नहीं, एस खान खेलेगा नहीं, आर धवन खेलेगा नहीं, इन सब में से कोई नहीं खेलेगा। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं, ये भी नहीं खेलेगा। अब यहाँ पर बॉलर सेक्शन में आते हैं। बॉलर सेक्शन में आने के बाद देखिए इंपॉर्टेंट बॉलर, सबसे फर्स्ट टाइम बॉलर आ रहा है राशिद खान। भाई राशिद खान गुजरात टाइटल से हैं, इस आईपीएल में खास पॉइंट नहीं दे रहा है, स्पिनर है, रिकन मैच अच्छे खासे नहीं है, फिर भी इसे फ्लॉप शो इनके अंदर काफ़ी काबिलियत है। मोहित शर्मा ठीक ठाक प्रदर्शन एक सौ छिहत्तर पॉइंट दिया है और ये गुजरात की तरफ से बॉलर है। अब यहाँ पर हरदीप सिंह खास प्रदर्शन नहीं किया है, एक सौ आठ पॉइंट दिया है। कागज रबाडा एक सौ चौबीस पॉइंट दिया इस आईपीएल में, लेकिन हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छे हैं। कागज रबाडा की हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छे हैं। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं हर्षल पटेल का। हर्षल पटेल खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है, लेकिन लाइनअप में नाम शामिल है, ये सब नहीं खेलेगा। उमेश यादव आपको आज डर्म कार्ड यूनिक प्लेयर के रूप में रहेगा, पूरे चार ओवर करेगा गुजरात टाइटल के। अब यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट के रूप में रहेगा दीपक चहल, जिसे आप लोग राहुल चहल खास पॉइंट नहीं दिया, स्पिनर है। और नूर अहमद अच्छा खासा रिकॉर्ड है, ठीक ठाक तैंतालीस पॉइंट दिया, अगले मैच में नहीं हुआ है। एच जॉक्सन अच्छा खासा डन कार्ड यूनिक होगा, एक एक विकेट निकाल के गया है। हर्षवर्धन जो है दो मुकाबले खेले हैं, अच्छे खासे प्रदर्शन गया है हर्षवर्धन का। उसके बाद देखिए के किशोर खास इनका लाइनअप में नाम शामिल नहीं है, इन दोनों को लाइनअप में नाम शामिल नहीं है। उसके बाद देखिए और डी भाई डी कोई खेलेगा तो अपने टीम में जरूर ट्राई कीजिएगा, एक टीम में अच्छा खासा डन कार्ड यूनिक होगा। चलिए आपको किस कंडीशन में कौन सा प्लेयर को लेना है, ये सब प्लेयर नहीं खेलेगा, क्यों लेना है, किस रीजन से लेना है, ये भी बताएंगे। बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन से। देखिए विकेट कीपर सेक्शन से सिलेक्शन परसेंट हाई हो गया ज्वाइनिंग बेस्ट का, और बैटिंग और बैलेंस पिच है, यहाँ पर लंबे स्कोर भी बनता है, जिसे आप लोग हाई स्कोर कहते हैं, लो स्कोर बनते हैं। रिद्धिमान शाह हो गया, इन्हें भी सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई है, अच्छे खासे प्रदर्शन कर सकता है, बैट्समैन की दृष्टि से अच्छे हैं। अब यहाँ पर ज्वाइनिंग बेस्ट और रिद्धिमान शाह ये दोनों जो है ओपनर आएगा। और पंजाब किंग की तरफ से जैसे आप लोग जय शर्मा कहते हैं, अगर आप लोग हेड टू हेड लीग खेलना चाहते हैं या स्मॉल लीग खेलना चाहते हैं तो इन दोनों के साथ जा सकते हैं। तीसरा है विकेट कीपर तीन, जय शर्मा को आप अपने टीम में रख सकते हैं, ये चार नंबर में बैटिंग करेगा। देखिए मैं इन दोनों में से ए, किसी एक को लूँगा। अब ज्वाइनिंग बेस्ट जय शर्मा में से एक को लूँगा। ज्वाइनिंग बेस्ट भी अच्छे खासे बैट्समैन है, अच्छे खासे प्रदर्शन कर सकता है, लेकिन मैं यहाँ पर अभी फिलहाल के लिए जय शर्मा के लिए आऊँ, नीचे उतरता है, ठीक ठाक प्रदर्शन करेगा। इनके पास करो और मरो का नारा रहता है। रिद्धिमान शाह को मैं अभी बैक कर रहा हूँ। अब यहाँ पर बैट्समैन में आता हूँ। बैट्समैन में आने के बाद देखिए यहाँ पर मैं अपनी टीम में शुभमन गिल और शिखर धवन को लूँगा। शुभमन गिल और शिखर धवन को लेने के बाद देखिए यहाँ पर बैकअप प्लेयर के रूप में दो बैट्समैन है, इन दोनों बैट्समैन को लूँगा, यूनिक होगा और अच्छे खासे रिकॉर्ड है। ये दोनों बैट्समैन को हम बैकअप ऑफ प्लेयर के रूप में रखने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं ऑलराउंडर में।
यहाँ पर मैं समकरण को लूँगा। समकरण को लेने के बाद राहुल तिपतिया को लूँगा, खास प्रदर्शन नहीं करेगा, दो ओवर करेगा। उसके बाद देखिए एटोमैजिक, यहाँ पर इलेवन स्टोन में से मैं किसी एक को ट्राई कर सकता हूँ। यहाँ पर समकरण, ऑटोमैजिक, राहुल तिपतिया को लिया हूँ। अब यहाँ पर मैं तीन बॉलर को बॉलर सेक्शन में आता हूँ। बॉलर सेक्शन में मैं यहाँ पर राशिद खान, मोहित शर्मा को लूँगा। आखिर खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है, लेकिन कागोस रबाटा को लूँगा। ये तीन बॉलर है, इन दो इन बॉलर एक मैं उमेश यादव को लूँगा। इसके बाद देखिए लाइनअप में नाम नूर अहमद को भी है, अच्छे खासे स्पिनर है, एक जोक्सन का भी है, इसलिए आप लोग किसी के साथ जा सकते हैं। यहाँ पर एक जोक्सन के साथ जा सकते हैं या हर्षवर्धन को साथ जा सकते हैं। इसे लेने के बाद देखिए मैं एक और बॉलर के बॉलर के जगह बैट्समैन के रूम में लूँगा। वो जो बैट्समैन या ऑलराउंडर के रूम में रहेगा, लेविन स्टोन को लूँगा यहाँ पर, या वार्नल को लूँगा। इम्पोर्टेंट जो रहेगा यहाँ पर मैं अभी ले लेता हूँ लेविन स्टोन का, अच्छे खासे रिकॉर्ड है। अब यहाँ पर लेविन स्टोन को लेने के बाद या डर्म कार्ड एक और बॉलर के रूप में ले लेता हूँ। हर बार एक मुकाबले खेले हैं, तीन विकेट निकाले हैं, ठीक ठाक उम्मीद लगा सकते हैं। इसे लेने के बाद देखिए मैं अभी फ़िलहाल के लिए हर बन को लिया हूँ, सिलेक्शन परसेंट लो है। यहाँ पर देखिए मैंने पांच आज बॉलर लिया हूँ। मैं अपनी टीम ग्रीन लीग का रिक्सी टीम बनाता हूँ, इसलिए मैं अपनी टीम में पांच बॉलर लिया हूँ। ध्यान से देखिएगा, पांच बॉलर में से दो डर्म कार्ड यूनिक बॉलर है, बाकी बात सेफ बॉलर है। इसे लेने के बाद देखिए तीन ऑलराउंडर लिया हूँ। तीन ऑलराउंडर में एक यूनिक बॉलर है, ऑलराउंडर है, दो सेफ ऑलराउंडर है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं दो बैट्समैन एक विकेट कीपर लिया हूँ। अब यहाँ पर मैं नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखिए मेरा कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो आप लोग भी जानते हैं जिस भी टीम से कैप्टन और वाइस कैप्टन अच्छे परफॉर्म कर गया वो टीम अच्छे खासे रैंक कर जाएगा। यहाँ पर कैप्टनसी देखिए बैलेंस पिच है। मैं आज राशिद खान को कैप्टन दूंगा आ, क्योंकि सिलेक्शन परसेंट कम है और कैप्टनसी मैं राशिद खान को दूंगा। बैलेंस पिच है, मैं भी ऐसे भी मैं ज़्यादातर बॉलर का फेवर में टीम बनाता हूं क्योंकि मैं ग्रैंड लीग का रिक्स से टीम बनाता हूं। अगर आप लोग सेफ कैप्टन और वाइस कैप्टन देना चाहते हैं तो सम करन आपको लोग को सेफ कैप्टन रहेगा, चार नंबर में बैटिंग ऑर्डर भी आएगा। और वाइस कैप्टन के रूप में यहाँ पर इम्पोर्टेंट वाइस कैप्टन के रूप में शुभमन गिल को भी दे सकते हैं। मैं यहाँ पर कैप्टन के रूप में इम्पोर्टेंट कैप्टन के रूप में आज राशिद खान को मैं कैप्टन दूंगा, चाहे अच्छा खासा परफॉर्म करे या ना करे। मैं कैप्टन के रूप में राशिद खान को और वाइस कैप्टन के रूप में सैम करन को दूंगा। क्यों दिया हूँ, कैप्टनसी सैम करन को ज़्यादा है इसलिए वाइस कैप्टन कम है, और राशिद खान को कैप्टन और वाइस कैप्टन का सिलेक्शन कम है इसलिए मैं दिया हूँ। और सेफ टीम करता हूँ।
सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है। अब मैं आप लोग को सामने में एट बैकअप प्लेयर, यहाँ पर एट बैकअप प्लेयर जिसे आप लोग बैकअप प्लेयर के रूम में कहते हैं, मैं एट बैकअप प्लेयर के रूम में देखिए कौन रहेगा। मैं एस जॉक्सन को बैकअप प्लेयर के रूम में लूँगा। ये बैट्समैन भी अच्छा है, अच्छे खासे प्रदर्शन करने का उम्मीद और संभावना रहता है। इसे लेने के बाद देखिए पी सिंह को मैं अपनी टीम में लूँगा, बैकअप प्लेयर के रूम में भी बता देता हूँ, क्योंकि आप भी जानते हैं जिस भी टीम से बैकअप प्लेयर अच्छे खासा प्रदर्शन करेगा उनका टीम अच्छे खासे रैंक करेगा। बैकअप प्लेयर का मतलब होगा बाई चांस अगर विकेट गिरने लगा तो उतार सकता है या किसी चोटिल हो गया इस कंडीशन में उतार सकता है। अब इसे लेने के बाद देखिए अब मैं एक बॉलर अगर बैकअप प्लेयर में दो बॉलर मैं अपनी टीम में लूँगा, चाहे आप लोग हर्षल पटेल को ले सकते हैं, उसके जगह मेरा एक बॉलर जो है दीपक चहर या एस खान, एक जॉक्सन को मैं प्लेयर और नूर अहमद को मैं लूँगा बैकअप प्लेयर के रूम में। इन दोनों को बैकअप प्लेयर के रूम में मैं लूँगा। यहाँ पर मैं चार बैकअप प्लेयर लिया हूँ और सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है, ध्यानपूर्वक देखिएगा मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहेगा। ये जो मैं ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम बनाया हूँ, अगर आप लोग ग्रैंड लीग का सेफ टीम बनाना चाहते हैं तो बैट्समैन को शुभमन गिल को कैप्टन दे सकते हैं, ऑटोमाइज को वाइस कैप्टन दे सकते हैं। आज का वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।